जय माता दी। केतु एक छाया ग्रह है। आपको पता होगा कि राहु केतु का कोई अस्तित्व नहीं है, लेकिन वे छाया ग्रह है और हमारे जीवन में उनका बहुत बड़ा प्रभाव है। कुंडली में राहु केतु जहाँ भी बैठते हैं वे उनका प्रभाव लेते हैं और साथ ही साथ जब उनकी अवस्था होती है, जब उनकी दशा अंतर्दशा होती है, वे अपना बड़ा प्रभाव छोड़ जाते हैं। आइए जानते हैं कि अगर केतु ग्रह आपकी कुंडली में दोषी है, पीड़ित है या वो नुकसान पहुंचा रहा है तो तांत्रिक मंत्र द्वारा उसका उपचार कैसे किया जाए। सबसे पहले अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और हमने कुंडली विश्लेषण के लिए एक और चैनल बनवाया हुआ है कि व्यक्ति अपने कुंडली के अनुसार उपाय करे, ना कि अंधे बन के किसी मंत्र का जाप करे, क्योंकि मंत्र तो बहुत है, हमने भी कई साधनाएं की, लेकिन एक्चुअल में रिजल्ट आपको तब आता है जब आप सही रूप में आपकी रियल प्रॉब्लम क्या है वो जान के उपाय करते हैं। जैसे आपको बुखार है, टाइफाइड है, कि मलेरिया है, कि डेंगू है, कि चिकनगुनिया है, तो जब तक आपको पता ही नहीं है कि रोग का कारक क्या है, आप उपाय कैसे करेंगे। यही बात होती है ग्रहों में भी, कौन सा ग्रह नुकसान देता है ये जानना आवश्यक है। उसी उपलक्ष्य में केतु एक ऐसी छा, ऐसा छाया ग्रह है जो कि हमारे जीवन में बहुत नुकसान पहुंचाता है। आइए जानते हैं केतु के बारे में और इसका उपाय कैसे करना है। लेकिन एक चीज़ और ध्यान देना कि केतु मीन्स डिटैचमेंट, अर्थात वो आपके कर्मों के प्रारब्ध अनुसार आपको फल तो देता है, साथ ही साथ वो जीवन में जो भी बाधाएं हैं या यूं कहे जो भी इन जीवन में विकार है उनसे डिटैच भी करता है। अगर सही रूप में आपने केतु की पूजा की या केतु कारक हो तो आपको गुप्त विद्याएं, साधनाएं और शक्तियां भी देता है। अब वो डिपेंड करता है केतु किस जगह बैठा हो। अगर आपने अपनी कुंडली विवेचना की है और आप सुनिश्चित करते हो कि केतु ग्रह आपके जीवन में दुष्प्रभाव डाल रहा है, तब आप केतु देवता के तांत्रिक मंत्र का अनुष्ठान कर सकते हैं। मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रोम सह केतवे नमः। केतु तांत्रिक मंत्र की जप संख्या अठारह हजार होनी चाहिए। जप आपको शनिवार को ही आरंभ करना है और प्रयत्न करें कि अगले शनिवार तक इसे समाप्त कर दे और फिर उसके बाद अनुष्ठान समापन करें दशांश हवन से। कई लोगों ने पूछा कि आपने कहा दशांश हवन, दशांश हवन का तात्पर्य क्या है? दशांश हवन का मतलब ये होता है आपने जितने मंत्र जाप किए उसका दस परसेंट आपको हवन करना है।
उदाहरणार्थ अगर केतु का आप अट्ठारह हजार मंत्र का अनुष्ठान करते हैं तो इसका दस परसेंट हुआ अठारह सौ, तो अठारह सौ मंत्र का हवन करना है। मंत्र जाप सूर्यास्त के बाद करना है। समक्ष आप सरसों के तेल का दीपक जला ले, अपने इष्ट देव की एक माला रोज करें और प्रार्थना करें कि हे माता रानी, हे मेरे इष्ट, हे मेरे देवता, जो भी आपके इष्ट होंगे, हनुमान जी, भैरव महाराज, शिव जी, जो भी है उनका आह्वान करें, माता जी है उनका आह्वान करें, कहे कि आप मेरी सहायता करें और केतु देवता से अनुरोध करें कि वो सम होकर के मेरी सब बाधाएं दूर करें। फिर धूम्रवर्ण का फूल और चंदन अगर आपको मिल सकता है तो अति उत्तम रहेगा पूजा के लिए, आप उनको रोज अर्पित करें, उससे केतु देवता प्रसन्न होते हैं। और रोज जप संख्या समान रखें। अगर आप सात या आठ दिन में मंत्र जाप संपन्न करने वाले हैं सात दिन में, तो आप समझ लीजिए कि अट्ठारह हज़ार भागे सात, उसी हिसाब से आपकी मंत्र संख्या होनी चाहिए। जो भी आएगी उसको आप माला में डिवाइड करो, उतनी माला आपको मंत्र जाप रोज करना है। इससे केतु ग्रह शांत होंगे और आपको अनुकूल परिणाम देने लगेंगे, लेकिन रिजल्ट को समय लगता है। अगर केतु की महादशा या अंतर्दशा चल रही है तो आप पूरे महादशा अंतर्दशा के समय रोज एक माला कम से कम अवश्य करें, इससे भी आपको लाभ अवश्य मिलेगा। लेकिन जब संध्या काल के बाद होना चाहिए, ध्यान रहे, अर्थात सूर्यास्त के बाद। और कभी किसी को दुख ना दे, दान करे, गरीबों को दान करे। केतु हवन के लिए एक विशेष चीज बताते हैं। अगर आप केतु का हवन कुश की समिधा से करते हैं तो ये विशेष लाभकारी होता है। लेकिन अगर कुश की समिधा नहीं मिल पाती है, क्योंकि अगर आप बड़ी संख्या में हवन करें तो कुश की समिधा इतना मिलना संभव नहीं हुआ, खास करके शहरों में जो लोग रहते हैं, तब आप आम की लकड़ी का प्रयोग कर सकते हैं। और हवन आप सरसों के तेल, हवन सामग्री पे करें। काली वस्तुओं का दान अगर आप करते हैं केतु ग्रह को शांत करने के लिए, तो यह भी उपयोगी साबित होता है। तो यह है केतु के तांत्रिक मंत्र का प्रयोग। इससे सिद्धियां भी होती है। अगर ये मंत्र पूरी तरह सिद्ध हो जाता है, कई लोग सवा लाख का अनुष्ठान करते हैं या फिर अठारह हज़ार गुने चार अगर स्वयं के लिए करते हैं तो, तो अठारह हज़ार इंटू फोर अर्थात बहत्तर हज़ार मंत्र का अनुष्ठान। क्योंकि कलयुग में ये जो जप संख्या दी गई है इसको चार गुना मल्टीप्लाई करके कहा जाता है कि इनका चतुर्थ भावार्थ के रूप में आपको हवन या जप तप करना चाहिए। खैर, आपकी कोई भी समस्या होंगी अगर आपको लगता है कि आपका केतु ग्रह दूषित है या वो पीड़ित है या वो बुरे परिणाम देता है, तो आप अपनी कुंडली विवेचना करवा सकते हैं। हम प्रयत्न करेंगे कि आपको सही रास्ता दिखाए, हमें जब भी समय मिलेगा। उसके लिए आप अपनी date of birth, time of birth और प्लेस ऑफ बर्थ, साथ ही साथ अपनी समस्या के साथ कमेंट में नीचे डाल दीजिए। बाकी कर्म अच्छा कीजिए, सबका भला कीजिए। हमें आज जो भी तकलीफ़ें होती हैं केवल और केवल हमारे कर्मों के प्रारब्ध है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। सब कुछ नेचुरल है। ये मैंने खुद अपने जीवन में, अपने पारिवारिक जीवन में, अपने और प्रियजनों के जीवन में ऑब्जर्व किया है कि जो लिखित था वही हो रहा है, लेकिन हम लिखित को बदल सकते हैं केवल अच्छे कर्म से। हम कुछ गलत लेके आए हैं, वो हमारे पूर्व जन्मों के प्रारब्ध थे, लेकिन हम अच्छा करके उसको अवश्य बदल सकते हैं। तो केवल अच्छे कर्मों पे ध्यान दें, कभी किसी को तकलीफ ना दे और सदा दूसरों की सहायता करें। कोई शत्रु नहीं है, सब कर्मों के प्रारब्ध। जय माता दी।